Hello everyone, welcome to NortheastPSC. ये एक डेमो सेशन है जो हमारे न्यू बैच APPSC के लिए कंडक्ट कराया जा रहा है। हमारा जो ये न्यू बैच है वो ट्वेंटिएथ अप्रैल से स्टार्ट होगा। इस डेमो सेशन के थ्रू मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी फैकल्टी और मैं APPSC exam को आपके लिए कैसे इजी बना सकते हैं, जिससे आप एग्ज़ाम को स्मूथली क्लियर कर सकते हैं। तो मेरी और मेरी टीम की इस एग्ज़ाम के लिए तीन तरीके से स्ट्रैटेजी है जिससे ये एग्ज़ाम आप सब अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। तो फर्स्ट है क्लैरिटी ऑफ सिलेबस, सेकंड है क्वेश्चंस थ्रू PYQs। जैसे कि आप जानते हैं कि PYQs का बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। एंड थर्ड है नोट्स, जो हमारी टीम आपको प्रोवाइड कराएगी PDF फॉर्म में। तो ये जो तीन हैं ये हमारे मेन पिलर्स है जिसके थ्रू हम APPSC exam को इजीली क्रैक कर सकते हैं। This is me, my name is Yashna. मैं दो साल से NortheastPSC के साथ जुड़ी हुई हूँ एज अ हिस्ट्री फैकल्टी। मैंने हिस्ट्री में ही एमए किया है और यूपीएससी 2023 में मैंने प्रीलिम्स की क्लियर किया है, जिसमें मेरे जीएस में स्कोर 102 से 1110 के बीच में आ रहे थे। और मुझे हिस्ट्री पढ़ाना बहुत पसंद है और मैं आपकी हेल्प करूंगी APPSC exam को क्लियर करने में एज अ हिस्ट्री टीचर। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये पूरी डिटेल्स है उस बैच के बारे में जो ट्वेंटिएथ अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें हम आपको प्रीलिम्स एंड मेंस दोनों की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाते हैं। तो अगर आपको कोई भी डाउट है रिगार्डिंग कोर्स, रिगार्डिंग सिलेबस, तो आप व्हाट्सएप नंबर पे कॉल या वो, आ, कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी डेमो की क्लासेस ज्वाइन करनी है तो भी आप इस व्हाट्सएप नंबर पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं।
या फिर आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। हमारी फैकल्टी मेंबर आपको एग्ज़ाम के बारे में, आपके जो जो डाउट्स है उन सब के बारे में गाइड करेंगे। तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं फॉर डेमो सेशन या फिर कोर्स के रिगार्डिंग, या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। आज हम इस डेमो सेशन में इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे बहुत सारे क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं और ये जो टॉपिक है जितना कॉम्प्लिकेटेड है उतना ही इजी है, क्योंकि इसमें सिर्फ हमें साइट्स, रिवर एंड फीचर्स को ध्यान में रखना है और इस टॉपिक से दो से चार क्वेश्चन आते हैं। अगर हम ये दो से चार क्वेश्चन इजीली फेच कर सकते हैं, क्योंकि ये टॉपिक जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इजी भी है। तो अगर हम अच्छे से रीड करेंगे, कुछ चीज़ों को याद करेंगे, जो जो साइट्स मैं आपको बताऊंगी उसकी इम्पोर्टेंस आप याद करेंगे, और हम पीवाईक्यूज़ के थ्रू भी देखेंगे कि क्वेश्चंस किस तरीके से आए हैं और हम उसी रिगार्डिंग अपने सिलेबस को और स्पेशली मेरे साथ आप हिस्ट्री को फॉलो करेंगे। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में हम ये सारे फीचर्स देखेंगे कि सिविलाइजेशन क्या होता है, आईवीसी का जोग्राफिकल एक्सटेंट क्या था, मतलब ये जोग्राफिकली कैसे स्प्रेड आउट थी, कौन कौन से फैक्ट्स है and important site sites. Important site से क्वेश्चंस आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। फिर देखेंगे हम कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो कौन सा रिलीजन फॉलो कर रिलीजन फॉलो करते थे। फिर देखेंगे कि वो कौन सा कल्चर फॉलो करते थे, वो कैसे रहते थे, उनकी फूड हैबिट्स क्या थी, वो सोशली कैसे एक दूसरे के साथ आ, मेल मिलाव करके रहते थे। टाउन प्लानिंग देखेंगे कि वहाँ के लोग जो है वो रहने के लिए हाउसेस कैसे बनाते थे। इंस्टीट्यूशन देखेंगे, क्राफ्ट देखेंगे, क्राफ्ट से भी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। एंड फिर लास्ट में हम देखेंगे decline of Indus valley civilization. यहाँ से स्टार्ट करते हुए यहाँ पे एंड होता है। तो मैं आपको एक फैक्ट बताती हूँ, हिस्ट्री में देखते हैं जैसे कोई भी एम्पायर हो या सिविलाइजेशन हो या कल्चर हो, वो बहुत धीरे धीरे स्टार्ट होता है, फिर वो अपने पीक पे पहुंचता है और फिर डिक्लाइन करने लगता है। स्टार्ट, पीक एंड एंड। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी हम देखेंगे कि वो कैसे स्टार्ट हुआ, किस तरीके से स्टार्ट हुआ, क्या क्या ऐसे इंपॉर्टेंट फीचर्स थे जो उसको पीक तक पहुंचाते हैं और क्या क्या ऐसे रीजंस थे जिसकी वजह से वो डिक्लाइन करता है। ठीक है, तो हम आज की क्लास में देखेंगे कि इसका हड़प्पन सिविलाइजेशन का क्या क्या इम्पोर्टेंट है और हम एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखेंगे कौन कौन से फैक्ट्स को हम याद रखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि सिविलाइजेशन क्या होता है। जैसे Indus valley civilisation, Harappan civilisation हम नाम सुनते हैं, पर सिविलाइजेशन का मतलब क्या होता है? तो सिविलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि technical advancement, urban nature, material advancement. आपने कल्चर का नाम भी सुना होगा, तो सिविलाइजेशन का एक पार्ट है culture. Culture and civilization inter related होते हैं। ठीक है, जैसे देखिए culture and technological development, cultural और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट किसी भी सिविलाइजेशन में होता है तो उसको हम सिविलाइज्ड सोसाइटी कहते हैं। ह्यूमन सोसाइटी का बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। हम किसी भी सिविलाइजेशन को उसके ह्यूमन सोसाइटी के साथ इंटरलिंक करके देखते हैं। जैसे इंडस सिविलाइजेशन इंडिया में फ्लरिश हो रही थी, तो उसी के साथ कंटेम्प्रेरी भी तीन सिविलाइजेशन फ्लरिश कर रही थी। एक है इजिप्शियन सिविलाइजेशन जो नाइल रिवर पे है, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन जो टिग्रिस रिवर पे है, चाइनीज सिविलाइजेशन जो यांगतेज रिवर पे, और इंडस सिविलाइजेशन जो इंडस रिवर पे। Indus civilization India and Pakistan में है। इंडिपेंडेंस के बाद 1947 के बाद जो पाकिस्तान की साइट्स थी, जो पहले इंडिया में ही थी, वो अब पाकिस्तान में रह गई है। पाकिस्तान की जो इम्पोर्टेंट साइट थी जिसका आपने नाम भी सुना होगा, हड़प्पन मोहनजोदारो। आपने कभी ना कभी इन दोनों साइट्स का नाम सुना होगा और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साइट्स है। तो ये प्रेजेंट है पाकिस्तान में। और इंडिया में आपने इम्पोर्टेंट साइट्स का नाम सुना होगा बानावली और धोलावीरा लोथल, इन सारी साइट्स का भी आपने नाम सुना होगा। तो हम मैप के थ्रू देखते हैं कि ये सारी सिविलाइजेशन कैसे थी। हम हिस्ट्री पढ़ने के लिए मैप्स का यूज़ ज़रूर करते हैं, क्योंकि हम विजुअल अगर अपना स्ट्रॉन्ग रखते हैं तो अगर वहाँ क्वेश्चंस आते हैं तो हम उसे ईजिली इंटरप्रेट कर सकते हैं कि ये कौन से रिवर पे थी, ये कौन से स्टेट में है। इन सारी चीज़ों से हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो जैसे हड़प्पन सिविलाइजेशन थी वो इंडिया एंड पाकिस्तान में है, यहाँ पे मेसोपोटामिया है, इजिप्ट में इजिप्शियन जो सिविलाइजेशन थी वो इधर है, और चाइनीज सिविलाइजेशन। ओके, तो ये चार इम्पॉर्टेंट सिविलाइजेशन थी जो उस टाइम पीरियड पे फ्लरिश करी थी। और इंडस सिविलाइजेशन के कंटेम्प्रेरी कौन कौन सी सिविलाइजेशन है? Egypt civilization, Mesopotamian and Chinese. ऐसे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन के साथ साथ कौन कौन सी अदर सिविलाइजेशन थी जो वर्ल्ड में फ्लरिश हो रही थी, तो हम इन चारों का नाम ध्यान रखेंगे। ओके, अब देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन का टाइम पीरियड क्या है, 2500 टू 1400 बीसी। अब आप इस मैप को देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैप है। जैसे मैंने आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस ऑफ मैप बताई कि इससे हमारा विजुअल स्ट्रांग होता है और हम क्वेश्चन करने में इजी रहता है। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन भी तीन पार्ट में डिवाइडेड है, early Indus valley civilization, mature Indian sorry Indus valley civilization and later Indus valley civilization. तो तीन पार्ट्स में हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन डिवाइडेड है। अर्ली इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या होता है, ये सिविलाइजेशन का स्टार्टिंग पॉइंट होता है। याद करिए मैंने वो आपको फिगर बताई थी, ये पीक और ये डिक्लाइन। तो ये जो पार्ट है वो अर्ली इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट है, और जब पीक पे पहुंचती है उसे मैच्योर इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं, और जब वो डिक्लाइन हो रही होती है धीरे धीरे उसे लेटर इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं। जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसका नाम इंडस वैली सिविलाइजेशन क्यों पड़ा? क्योंकि बहुत सारी जो साइट्स है, यहाँ देखिए बहुत सारी जो साइट्स है वो हमें इंडस रिवर पे मिले। इंडस आपको पता है कहाँ से फ्लो करती है, प्रेजेंट डे नेपाल से फ्लो करके आज के आ, इंडिया के जम्मू एंड कश्मीर से होती है और पाकिस्तान में जाती है और फिर यहाँ पे ड्रेन करती है वो अपना वाटर। तो जब हमें पहली साइट मिली थी जो हड़प्पा में मिली थी तो हमें लगा था ये देखिए हड़प्पा, तो हमें लगा था कि ये, अ, इंडस वैली पे है, इसलिए हमने इन सारी साइट्स का नाम इंडस वैली सिविलाइजेशन पे रखा। बट जब ज़्यादा और एक्सकेवेशन हुई और भी हमने साइट्स के बारे में जाना तो हमें और भी रिवर्स मिली, जैसे घाघर हाकरा, अ, घाघर और हाकरा, सरस्वती एंड दरस्वती। ठीक है, तो जो सरस्वती है वो आज ड्राई हो चुकी है, वो प्रे-, अ, प्रेजेंट डे, अ, हरियाणा, जैसे ये है बनावली, इस साइड से सरस्वती फ्लो करती थी, बट वो ड्राई हो चुकी है आज, पर इंडस अभी भी है, प्रेजेंट डे में भी इंडस रिवर है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंडस वैली सिविलाइजेशन को ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं। और इसे आप ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे हमें ब्रॉन्ज के एविडेंस देखने को मिले हैं। एक इंपॉर्टेंट फीचर मैं बताऊंगी आपको ब्रॉन्ज के बारे में। जो ब्रॉन्ज है वो दो मेटल से बनता है, टिन एंड कॉपर। ओके, तो जो टिन है वो इंडिया में प्रेजेंट नहीं था, कब? हड़प्पन पीरियड में। पर जो कॉपर है वो इंडिया में प्रेजेंट था। तो इससे हम क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्या अजम्पशन लगा सकते हैं, क्योंकि ब्रॉन्ज हमें मिला है इंडिया में, इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमें ब्रॉन्ज मिला है, तो टिन और कॉपर से ब्रॉन्ज बना है। कॉपर तो था पर टिन हमें बाहर से मंगवाना पड़ता था। तो इससे हमें ये भी, अ, एविडेंस मिलते हैं कि इंडिया का दूसरे सिविलाइजेशन के साथ भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता था। ठीक है, Indus Valley Civilization is also known as Harappan Civilization because Harappa was the first site to be excavated in 1921 under supervision of Dayaram Sahni. This is very important point क्योंकि आपसे इसमें क्वेश्चंस तीन तरीके से पूछ सकते हैं कि फर्स्ट इंडियन, अ, कौन था जिसने हड़प्पा को एक्सकेवेट किया, तो हम ऑप्शन में दयाराम साहनी देखेंगे तो उसे टिक करेंगे। ठीक है, और पूछ सकते हैं कौन से ईयर में हुआ। ठीक है, और हड़प्पन और इंडस वैली सिविलाइजेशन पे तो क्वेश्चन आते ही है। तो एक हिस्ट्री में एक और चीज़ से हिस्टोरियन किसी भी सिविलाइजेशन या सिटी, अ, कल्चर का नाम रखते हैं जहाँ पे उन-, हमें उसकी फर्स्ट साइट मिलती है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन को इंटरचेंजेबली हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। मैं भी इस, अ, क्लास में हड़प्पन सिविलाइजेशन या इंडस वैली सिविलाइजेशन को इंटरचेंजेबली यूज़ करूँगी।
Pre Harappan civilization has been found in Mehrgarh, Pakistan. तो पाकिस्तान में हमें मेहरगढ़ भी मिला है और वो प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है, ठीक है। और उसमें हमें सबसे पहले फर्स्ट एविडेंस किसका मिला है? कॉटन कल्टीवेशन का। मतलब कॉटन जो है वो वर्ल्ड में first time Indus valley civilization में मिला है, ठीक है। तो इसी स्लाइड्स में आप देखिए हमें चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पता चले, रिवर्स पता चली, साइट्स पता चली, कॉटन का एविडेंस पता चला और फर्स्ट इंडियन जिसके सुपरविजन से हमें हड़प्पा के बारे में पता चला था, दयाराम साहनी, उनके बारे में पता चला। तो ये साइट्स, ये जो स्लाइड्स है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अब ऐसे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं कि सबसे नॉर्थ साइड पे कौन सी साइट मिली है या सबसे साउथ में कौन सी साइट मिली है। ओके, तो जैसे देखिए सबसे नॉर्थ अगर देखेंगे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का कौन सा साइट मिला है तो है वो मांडू, जो है जम्मू एंड जम्मू में। साउथ में हमें महाराष्ट्र में साइट मिली है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जो है दीमाबाद में। यूपी में हमें मिला है आलमगीरपुर में। अब यूपी सबसे लास्ट है यहाँ पे, ठीक है, जैसे हमारा इंडिया का मैप है तो यहाँ पे सबसे लास्ट हमें यूपी में मिली है आलमगीरपुर में। तो हम ये देख सकते हैं कि इन रिवर्स पे ही हमें सिर्फ साइट्स मिली है, सिर्फ इस एरिया में ही। तो इससे हम जैसे इंडिया की बहुत जो फेमस रिवर है, जो होली रिवर है, जो गंगा रिवर है, वहां पे हमें कोई भी हड़प्पन साइट नहीं मिली है। हमें जितनी भी साइट्स मिली है वो प्रेजेंट है पाकिस्तान और इंडिया के इस पार्ट में मिली है। और जो गंगा है आप सभी को पता होगा वो ऐसे फ्लो करती है, तो हमें गंगा रिवर पर कोई साइट नहीं मिली है। और ये देखिए ये जम्मू में है, ये उत्तर प्रदेश में, ये महाराष्ट्र में। तो ये जो तीन साइट्स है वो इंडिया की है और सुक्टा गेंडोर जो है वो बलूचिस्तान की है। ओके, तो देखिए ये जो सिविलाइजेशन थी वो कोई छोटी सिविलाइजेशन नहीं थी, काफ़ी बड़ी सिविलाइजेशन थी। अब हम इंपॉर्टेंट फीचर्स देखते हैं।
हड़प्पन सिविलाइजेशन के। ओके, तो फर्स्ट है एग्रीकल्चर। अब किसी भी सिविलाइजेशन या कल्चर को फ्लरिश करने के लिए एग्रीकल्चर की बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आज भी जो हमारी इंडिया है वो एग्रीकल्चर पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो देखिए, तो हमें किस किस चीज़ के एविडेंस मिले हैं? वीट एंड बार्ले के। वीट एंड जो बार्ले है वो हमें लार्ज स्केल पे मिले हैं। और उसके साथ साथ कौन कौन सी क्रॉप्स हमें मिली है? पल्सेस, सीरियल, कॉटन। कॉटन के बारे में मैंने एक आपको फैक्ट बताया था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में ही वर्ल्ड का फर्स्ट कॉटन एविडेंस मिला है। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे कि फर्स्ट कहाँ पे डिस्कवर हुआ, फर्स्ट एविडेंस कहाँ पे मिला, तो ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे और हमको ऐसे ही डील करना है। ये जो फैक्ट्स है वो हमको अच्छे से रीड करना है। Dates, melon, pea, sesame, mustard seed. People of Lothal produce rice. जो लो जो लोग थे लोथल में रहने वाले, वहाँ से हमें राइस प्रोडक्शन का भी एविडेंस मिला है। जैसे लोथल है वो कहाँ पे है? Present day Gujarat. तो इसलिए ये जो मैप है वो इम्पॉर्टेंट है। अब मैप में यहाँ पे जैसे लोथल है, हम लोथल में ऐसे लिख सकते हैं कि यहाँ पे हमें राइस मिला था, तो जब हम रिवीजन करेंगे तो ये हमारे लिए हेल्पफुल रहेगा। ये देखिए, Harappan were the earliest people to grow cotton. Crops were stored in granaries. तो अगर क्रॉप है और अगर वो एग्रीकल्चर फ्लरिश करता है तो सरप्लस भी होगा, तो सरप्लस को कहीं ना कहीं स्टोर करना होगा ना, तो वो स्टोर करने के लिए हमें ग्रेनरीज बनानी पड़ती है। तो इसके एविडेंस हमें कहाँ कहाँ से मिले? हड़प्पा से, मोहनजोदारो से एंड कालीबंगन से। ओके, हड़प्पा एंड मोहनजोदारो पाकिस्तान में है प्रेजेंट डे, और कालीबंगन प्रेजेंट डे इंडिया, और किस स्टेट में है? राजस्थान। जैसे अगर आपको ये क्वेश्चन आ जाए कि कालीबंगन आ, आज के प्रेजेंट डे इंडिया के बिहार स्टेट में है, तो हमें पता है ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, कि जो हमें एविडेंसेस मिले, जो इतनी साइट्स मिले हैं वो सिर्फ यहीं तक मिली है, और यहाँ पे, यहाँ से गंगा जाती है। आपको पता होगा यहाँ पे बिहार है, तो बिहार में गंगा भी फ्लो होती है, पर हमें यहाँ पे गंगा का कोई भी एविडेंस नहीं मिला कि उस साइड से रिवर गंगा फ्लो कर रही है। तो हम ऐसे एलिमिनेट कर पाएंगे, ठीक है। जैसे कालीबंगन है, हमको पता है राजस्थान में है, तो राजस्थान में ये रिवर्स फ्लो कर रही होगी, यहाँ पे हमें साइट्स मिली होगी। ऐसे हम एग्जाम को सॉल्व कर सकते हैं। देन एनिमल्स, हमें कौन-कौन से एनिमल्स थे हड़प्पन सिविलाइजेशन में वो कैसे पता चलेगा? हमें उनके बोन्स मिली होगी, सील्स पे, अ, सील्स जो होती है उसके थ्रू हमें पता चला होगा कौन-कौन से एनिमल्स है, ब्रॉन्ज से, टेराकोटा से, इन सारी चीज़ों से हमें पता चलता है कि कौन-कौन से एनिमल्स उस टाइम पे थे। तो oxen, buffaloes, goats, bull, sheep, pig, ये सारे थे। और ये क्या डोमेस्टिकेटेड थे। हमें कैसे पता ये सारी चीज़ें डोमेस्टिकेटेड थी? ये वाइल्ड भी तो हो सकते हैं। तो हम इसके एविडेंस कैसे देखते हैं कि जब जहाँ पे लोग रहते थे उन्हीं के साथ जो ह्यूमन रहते थे उन्हीं के साथ इन एनिमल्स की भी बोन्स हमें मिली है। सॉरी फॉर दिस ड्राइंग, हाँ, डोमेस्टिकेटेड एनिमल की हमें ऐसे बोन्स मिले। तो अगर वाइल्ड एनिमल होता तो इनकी बोन्स हमें ह्यूमंस के साथ क्यों मिलती? अगर हमें ह्यूमंस के साथ इनकी बोन्स मिल रही है तो इसका मतलब है वो सारे एनिमल डोमेस्टिकेटेड थे। Evidence of dogs and cats भी, जो डॉग्स है उनके एविडेंस तो हमें बरियल सिस्टम में भी मिले। जब, अ, हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग, अ, लोगों की डेथ हो जाती थी तो वो ग्रेवयार्ड में डॉग्स को भी बरी कर देते थे। फिर हमें कैमल की मिली है, एसेस की मिली है, इन सारी चीज़ों की भी हमें एविडेंसेस मिले हैं। और हमने इसमें क्या देखा है कि ये प्लोइंग में भी हेल्प करवाते थे। जो हॉर्स है उसके एविडेंस हमें मिले हैं, बट मोहनजोदाड़ो और लोथल से नहीं मिले। अगर ये क्वेश्चन आए कि हमें, अ, हॉर्स के कहीं भी एविडेंस नहीं मिले तो वो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। बट अगर हमें ये बोला कि मोहनजोदाड़ो और लोथल से हॉर्स के एविडेंस मिले हैं, अ, नहीं मिले हैं, तो वो क्वेश्चन सही होगा, क्योंकि हमें हॉर्स के एविडेंस मिले हैं, बोन्स मिली है, पर हमें किसी सील पे, अ, सॉरी बोन्स हमें मिली है बट हमें किसी सील पे हॉर्स के एविडेंसेस नहीं मिले हैं। देन हमें एलिफेंट एंड राइनो के बारे में भी नॉलेज मिली है। ओके, देखिए सील, सील भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर था हड़प्पन सिविलाइजेशन का, जिससे हमें एनिमल्स, उनके कल्चर, वो कौन-कौन से, अ, मेटल यूज़ करते थे, किस तरीके की लाइफ जीते थे, ये सारी चीज़ें भी पता चलती है। हम हिस्ट्री को पढ़ते हुए ध्यान रखते हैं कि हम एज अ स्टोरी फॉर्म में पढ़ें, क्योंकि अगर कोई फैक्ट आता है तो अगर हमें स्टोरी पता होगी तो हम कहीं ना कहीं उसे एलिमिनेट कर पाएंगे। ओके, देखिए हॉर्न्ड एनिमल भी मिले, जैसे unicorn, buffalo, tigers, rhino, goats, elephant, antelopes, ये जो है उनको, एंड क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल के भी एविडेंस हमें मिले हैं। Seals were made of steatite, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जिससे पूछ सकते हैं कि सील्स जो है वो किस मेटल, अ, किस, अ, मटीरियल से बनी थी, ठीक है। और सील का यूज़ किस लिए करते हैं? सिंबल ऑफ अथॉरिटी के लिए। जैसे हम किसी भी चीज़ पे स्टैम्प लगाते हैं, जैसे अमेज़न है, अमेज़न को आपने देखा होगा वो अपनी एक टेप लगाता है जिसपे अमेज़न लिखा होता है, जिससे हमें पता चलता है कि वो चीज़ अमेज़न से आई हुई है। तो वैसे ही हड़प्पन, अ, जो सिविलाइजेशन के लोग थे वो सील्स यूज़ करते थे अपनी अथॉरिटी को दिखाने के लिए। अब यहाँ पे सील यूज़ हो रहा है, इस, अ, हो रहा है, इससे हमें एक और चीज़ क्या पता चलती है कि ट्रेड होता होगा, क्योंकि आपस में मतलब एक, एक ही जगह पे रहने वाले लोग सील का क्यों यूज़ करेंगे, बट अगर उन्हें ट्रेड करना है किसी दूसरी कंट्री के साथ तो वो सील का यूज़ करेंगे। ओके, फिर स्टैंपिंग के लिए भी यूज़ करते थे और एमुलेट्स के लिए भी यूज़ करते थे। एमुलेट मतलब जैसे ताबीज़ होती है उसे कहते हैं। ओके, देन पॉटरी, जैसे मैंने बताया था एग्रीकल्चर कितना इम्पोर्टेंट पार्ट था हड़प्पन सिविलाइजेशन का। तो जब सरप्लस, सरप्लस में एग्रीकल्चर होगा, ग्रेन्स होंगे, तो उसको स्टोर करने के लिए भी हमें पॉटरी चाहिए होगी। तो हमें पॉटरी के भी एविडेंस मिले। पॉटरी के एविडेंस हमें कैसे मिले? पॉटर्स व्हील से। ओके, और हमें, और हमें क्या मिले? ये डेकोरेटेड फॉर्म में भी मिले। डेकोरेटेड फॉर्म में कैसे मिले कि कोई पॉट है, उसमें कुछ डिज़ाइन बनी हुई है, ऐसे बने मिले हैं। जैसे हम कोई भी चीज़ होती है उसको सजाना चाहते हैं, वैसे ही हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग भी किसी भी चीज़ को थोड़ा डेकोरेटिव फॉर्म में रखना चाहते थे। ओके, देन है क्राफ्ट। जैसे मैंने बताया था क्राफ्ट भी एक इम्पॉर्टेंट फीचर था जिससे हमें पता चलता है कि वहाँ के लोग किस तरीके के ऑक्यूपेशन में इन्वॉल्व थे। फर्स्ट है manufacturing and use of bronze. जैसे मैंने आपको बताया था ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज दो मटेरियल से बना है, tin and copper. Copper was obtained from Khetri copper mines of Rajasthan. तो जो कॉपर है वो इंडिया में प्रेजेंट था। Tin was probably brought from Afghanistan. Afghanistan India का पार्ट नहीं है, वो फॉरेन कंट्री से हम मंगवाते थे। तो टिन हमारे इंडिया में प्रेजेंट नहीं था, बट कॉपर इंडिया में प्रेजेंट था। इससे हमें ट्रेड के बारे में पता चलता है। देन टेक्सटाइल के बारे में पता चलता है। टेक्सटाइल जैसे हमने देखा कॉटन, कॉटन के एविडेंसेस मिले हैं हमें। ब्रिक लेइंग कि ब्रिक कैसे बनाते थे, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट था। ब्रिक क्यों ज़रूरी है, हाउसेस बनाने के लिए ज़रूरी है, तो हमें ब्रिक के भी एविडेंस मिले। और ब्रिक के कौन सी, burnt brick. Boat making, bead making and seal making. Seal के बारे में हम पढ़ चुके हैं। और बोट मेकिंग, क्योंकि जैसे आपको पता है ये हमारा इंडिया है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सी है, तो अगर हमें ट्रेड करना होता है तो या तो हम लैंड रूट का यूज़ करते हैं या फिर हम सी रूट का यूज़ करते हैं। और सी रूट को यूज़ करने के लिए हमें बोट मेकिंग की ज़रूरत पड़ती होगी। फिर है टेराकोटा। टेराकोटा भी एक इम्पॉर्टेंट क्राफ्ट ऑक्यूपेशन था जिसमें हम खिलौने बनाते थे, स्कल्पचर बनाते थे टेराकोटा से, ठीक है। देन है goldsmith made jewellery of silver, gold and precious stone. यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है सिल्वर। तो जो सिल्वर है उसका भी जो फर्स्ट एविडेंस है वो कहाँ से मिला है, हड़प्पन सिविलाइजेशन से, वर्ल्ड में। तो कॉटन हो गया, सिल्वर हो गया, इस पे क्वेश्चंस आने के चांसेस है, क्योंकि हमें ऐसा लग सकता है कि कॉटन शायद कहीं और कंट्री में भी हो, फर्स्ट एविडेंस हमें मिला हो, बट ऐसा नहीं है। सिल्वर हो गया, कॉटन हो गया, उसका फर्स्ट एविडेंस वर्ल्ड में हड़प्पन साइट से ही मिला था। देन है रिलीजन, कि हड़प्पन हड़प्पन सिविलाइजेशन कौन सा रिलीजन फॉलो करते थे। तो हमें हड़प्पन सिविलाइजेशन से दो चीज़ें पता चलती है कि वेट, कि वो मेल डोमिनेंट सोसाइटी नहीं थी, क्योंकि हमें वहाँ पे विमेन के भी एविडेंस मिले, जैसे मदर गॉडेस का हमें एविडेंस मिला है।
हमें मदर गॉडेस के भी फिगर्स मिले। One figurine a plant is shown growing out of embryo of women. तो इस तरीके से वो विमेन को मानते थे। The Harappan therefore looked upon the earth as fertility god. और इससे हमें क्या पता चलता है, अर्थ, जैसे यहाँ अर्थ है, प्लांट है, तो वो नेचर की भी वर्शिप करते थे, ठीक है। और हमें यहाँ पे मेल डीटी भी मिले हैं, तो हमें प्रोटो शिवा मिले हैं। प्रोटो शिवा का हमें एक सीन मिला है, जैसे यहाँ पे प्रोटो शिवा है और यहाँ पे एनिमल्स हैं इनको सराउंडेड करते हुए। ये प्रोटो शिवा का सील है और यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स हैं। हम आगे की स्लाइड्स में देखेंगे कि कौन-कौन से वो इम्पोर्टेंट, अ, एनिमल्स हैं। मैं उनकी पिक्चर दिखाऊंगी आपको। ओके, जैसे देखिए यहाँ पे एलिफेंट था, टाइगर था, राइनोसोर था, बफेलो था, ये सब इनके चारों तरफ था। नेक्स्ट स्लाइड्स में मैं आपको उनके पिक्चर्स पे दिखाऊंगी। और जो, अ, हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग थे वो सेक्स ऑर्गन्स की भी वर्शिप करते थे, ठीक है। नेचर वर्शिप मैंने बताया आपको, एनिमल वर्शिप भी करते थे। बट एक इंपॉर्टेंट पा-, अ, पॉइंट क्या है, नो एविडेंस ऑफ टेम्पल, कि हमें हड़प्पन साइट से कोई भी टेम्पल का एवि-, एविडेंस नहीं मिला है, हमें कोई भी टेम्पल एविडेंस नहीं मिले। हमें नेचर की वर्शिप करते हुए सील मिले, हमें एनिमल की वर्शिप करते हुए सील्स मिले हैं, अ, हमें फेलिश वर्शिप करते हुए सील्स मिले हैं, पर हमें कोई टेम्पल का एविडेंस नहीं मिला, ना ही हमें कोई ऐसा स्ट्रक्चर मिला है और ना ही हमें सील में डिपिक्ट कुछ हुआ है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि हम जब हम ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि ठीक है एनिमल की वर्शिप हो रही थी, नेचर की वर्शिप हो रही थी, फेलिश वर्शिप हो रही थी, तो शायद टेम्पल भी हो। तो ये एक कंफ्यूज करने वाला पॉइंट हो सकता है जिससे हम अपने क्वेश्चन गलत कर सकते हैं। तो इस पॉइंट को ध्यान देंगे कि वहाँ पे टेम्पल का कोई भी एविडेंस नहीं था। ओके, तो आज के लिए इतना ही। जो हम, अ, नेक्स्ट टॉपिक है हड़प्पन सिविलाइजेशन के ही, हम वो नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट डेमो क्लास में देखेंगे। आप तब तक बताइएगा, अपने डाउट्स पूछिएगा, और जो मैंने आपको ये व्हाट्सएप नंबर दिया है उस पर आप कॉल कर लीजिएगा, जिससे आपको क्लास के बारे में भी पता चल जाएगा जो 28 अप्रैल से स्टार्ट होने वाली है। और अगर आपको डेमो सेशन को ज्वाइन करना है तो भी आप इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। या फिर आप इस स्कैन, अ, स्कैनर को भी स्कैन करके अपनी प्रॉब्लम या फिर को-, जो भी क्वेश्चंस हो, कोई क्वेरी हो, आप इससे पूछ सकते हैं। ओके, और जो इसकी आगे की स्लाइड्स है वो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे।